हेलो एवरीवन, तो स्टार्ट करते हैं एक नया टॉपिक जो है ओशियन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन। इसकी अवेलेबिलिटी, लोकेशन, कैसे काम करता है, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, एप्लीकेशन, लिमिटेशन, सारी चीजें पढ़ने वाले हैं। बट शुरू करने से पहले मैं इस कंसेप्ट को क्लियर कर दूँ। हम जानते हैं कि लगभग 80% हिस्सा समुद्र है और हमने थर्मल एनर्जी कन्वर्जेशन के अंदर एक चीज जानी कि मेन सोर्स ऑफ एनर्जी हमारी सन है। अब ये जो ओशन है उसकी टॉप लेयर सन के कांटेक्ट में आती है और ये टॉप लेयर क्या हो जाती है, वार्म हो जाती होगी, हॉट हो जाती होगी, जबकि नीचे की लेयर क्या रहती है, उसकी ठंडी रहती है, जिस वजह से अब ये टेम्परेचर डिफरेंस यहाँ क्रिएट हो गया। अब ये मोशन वेव्स का इस डायरेक्शन में, सपोज हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, बट साथ ही साथ लेयर टू लेयर ये वर्टिकल डायरेक्शन में भी स्टार्ट हो जाता है। अब कुछ ऐसा समझे कि वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर अगर हम टरबाइन इस्तेमाल करें तो इस केस में भी हम एनर्जी को प्रोड्यूस कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर सकते हैं, जिस तरह हम हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में करते हैं। तो ये एक बेसिक कंसेप्ट है। साथ ही साथ कुछ ऐसा भी कर सकते हैं, ओशन थर्मल के अंदर एक दूसरा प्रोसेस ये भी है कि नीचे वाली जो लेयर है सबसे डाउन मोस्ट, जहाँ डीप ओशन की अगर हम बात करें तो वहाँ पर नीचे वाली लेयर मैग्मा के बहुत क्लोज होती है, तो वो बहुत ज्यादा हॉट होगी, इसके ऊपर वाली लेयर कोल्ड होगी। तो ये जो पर्टिकुलर वाटर यहाँ पर है जो कि बहुत ज्यादा टेम्परेचर पर है, इसको हम as a heat exchanger fluid की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सो ये दो प्रोसेस हो गए, जिसके अंदर अगर लेयर्स की बात करें तो टॉप लेयर हॉट, सबसे नीचे वाली लेयर हॉट और बीच वाली कोल्ड। तो ये सारी चीजों का हम इस्तेमाल कर सकते हैं और यहाँ से इस थर्मल पावर को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट मैकेनिज्म को स्टार्ट करके। तो शुरुआत करते हैं OTEC। 70% हिस्सा जो हमारा अर्थ का है वो पानी से बना हुआ है, ओशियंस है। कह सकते हैं कि लार्जेस्ट सोलर कलेक्टर ये कहलाया जा सकता है। The conversion of solar energy stored as heat in ocean को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, इसी को ही हम ओशन थर्मल एनर्जी कन्वर्जन बोलते हैं या OTEC भी बोलते हैं। ये ऐसी जगह पर किया जाता है जहाँ डीप सी होता है, सो that वहाँ टेम्परेचर डिफरेंस हमें अच्छा मिल जाए। तो मिनिमम टेम्परेचर डिफरेंस अगर हमें 20 डिग्री सेल्सियस का मिल जाता है, ऐसी जगह पर हम इस काम को कर सकते हैं। OTEC के साथ साथ हमें रिच न्यूट्रिएंट्स भी वहाँ पर मिल जाते हैं और साथ ही साथ किसी नई जगह पर अगर प्लांट लगेगा तो वहाँ पर लिविंग क्रिएचर्स भी आना स्टार्ट हो जाते हैं, मैरीन लाइफ भी वहाँ पर स्टार्ट हो जाती है।
कुछ बेसिक चीज़ें जान लें, जैसे इंडिया के अंदर लगभग 6000 किलोमीटर का जो है वो समुद्री तट है, जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये eco friendly energy conversion system है तो काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। सबसे पहले 1881 में फ्रेंच फिजिसिस्ट ने इसको बनाया। पहला प्लांट 40 किलोवाट का टेस्ट हुआ क्यूबा में 1930 में। पहला मॉडर्न OTEC प्लांट हवाई यूएसए में बनाया, जो 50 किलोवाट प्रोड्यूस करता था। इंडिया के अंदर भी वन मेगावाट का प्लांट है लक्षद्वीप के अंदर। OTEC प्लांट जापान के अंदर भी 100 किलोवाट का ऑपरेटेड है, अभी जो काम करता है जिससे इलेक्ट्रिसिटी लेते हैं। अवेलेबिलिटी की बात करें तो हम फिर से कहते हैं कि 80 प्रतिशत जो है वो समुद्र है, जिसको हम यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पर एनुअल फ्लक्स सन का 0.85 point into ten raise to the power 18 kilowatt hour इतनी एनर्जी है, जिससे हम 17 से लेकर 20 मेगाजूल पर मीटर स्क्वायर एनर्जी को एब्जॉर्ब कर सकते हैं। Approximately 12 watt per metre square energy हम प्रोड्यूस कर सकते हैं समुद्र से by the help of OTEC और ये भी हम जानते हैं कि इक्वेटोरियल एरिया पर ये टेम्परेचर डिफरेंस ज़्यादा हो सकता है तो यहाँ पर एफिशिएंसी उसकी बढ़ जाती है। साथ ही साथ लेटीट्यूड और सीजन भी इफेक्ट करते हैं कि इसकी अवेलेबिलिटी कहाँ कहाँ पर किस किस समय पर है। यहाँ पर देखें तो जनवरी से लेकर फैब तक बीच अगस्त सीजन में सबसे ज़्यादा अवेलेबिलिटी रहती है। और लेटीट्यूड की बात करें तो नियर the equator ये हाईएस्ट है, जैसे जैसे इक्वेटर से दूर चले जाते जाते हैं तो ये चीज़ें कम होती चली जाती हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप की लोकेशंस के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट प्लांट को बनाया गया, जैसे फ्लोटिंग प्लांट। फ्लोटिंग प्लांट समुद्र के अंदर ही बनाया जाता है, उसी पर फ्लोट करता है। डीप सी के लगभग 10 से 15 किलोमीटर सी शोर के पास इसको बनाया जाता है। शिप्स के थ्रू वहाँ पर ले जाया जाता है, सारा सामान इंस्टॉल किया जाता है और लगभग उससे दो किलोमीटर की दूरी पर इसको हम स्थित रखते हैं। वहाँ पर किसी भी शिप्स का आना जाना प्रतिबंधित होता है। डिसएडवांटेज भी है इस चीज़ की और साथ ही साथ अगर मैं कहें वहाँ पर जो सी लाइफ है, फिश है, वहाँ पर वो सारी चीज़ें मर सकती हैं, तो सी लाइफ को भी ये प्रॉब्लम करता है। अदर यूजफुल गैसेस जैसे हाइड्रोजन जैसी गैस भी इसमें निकल सकती है, जिसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। Land based plant, land based plant के केस में ऐसी जगह पर जहाँ पर समुद्री तट तो है मगर वहाँ अभी जीवन ज़्यादा नहीं है, वहाँ पर हम इसको बना लेते हैं और दूर से ही इस हीट एक्सचेंजर का इस्तेमाल करते हैं। मतलब सारे मोटर्स तो हमारे लैंड पर होते हैं मगर जो सिस्टम है वो हमारा समुद्र के अंदर। तो इस वजह से क्या है कि हमें लोकेशन के केस के अंदर कॉस्ट एफिशिएंसी बढ़ जाती है। सेल्फ माउंटेड वाले केस के अंदर ऐसी सी जहाँ पर अचानक से गहराई बढ़ जाए, शुरुआत में मान लीजिए कम गहरा है और उसके बाद अचानक से गहराई बढ़ जाए, ऐसी जगह पर जो प्लांट लगाए जाते हैं उसको हम सेल्फ माउंटेड प्लांट बोलते हैं, जिसके केस में हमारी कॉस्ट भी रिड्यूस हो जाती है कि वो समुद्र के अंदर भी है मगर बहुत गहराई में हमें ले जाना भी नहीं है। इस टाइप के प्रोडक्शन में हाइड्रोजन, NH3 और ऑक्सीजन जैसी गैसेस भी निकलती है जिसको हम हार्नेस कर सकते हैं। ग्रेजिंग पावर प्लांट, इन पावर प्लांट्स को हम केवल शिप पे ही माउंट करते हैं, ना तो वो समुद्री तट पर है ना ही समुद्र के अंदर, हम उसे शिप में ही माउंट करते हैं। कहीं भी एक जगह से दूसरी जगह पर इसको ले जा सकते हैं, जिस वजह से एक एफिशिएंसी इसकी हम इंक्रीज कर सकते हैं। मगर साथ ही साथ जब हम चेंज करें ओशन के एरिया को तो कहीं-कहीं इकोनॉमिक मैनर में वो कम फायदेमंद होता है और पावर भी हमारी क्या होती जाएगी, वो भी फ्लक्चुएशन हमें मिलेगी। ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज के अंदर ऐसे ग्रेजिंग पावर प्लांट को लगाया जाता है। वर्किंग प्रिंसिपल तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि सोलर एनर्जी जो ट्रैप हो जाती है ओशन के अंदर उसको इस्तेमाल किया जाता है। लगभग टेम्परेचर डिफरेंस 20 डिग्री सेल्सियस का होना चाहिए। और एक कंक्लूजन भी हम यहाँ से बना सकते हैं कि जो सरफेस लेयर है उसकी वो सोर्स की तरह काम करेगी क्योंकि वहाँ पानी गर्म होगा, और जो लोअर वाली लेयर है वो कोल्ड लेयर जो सिंक की तरह काम करेगी। अब ये मोशन शुरू हो जाएगा और हम रोटर्स के जरिए वहाँ से पानी जनरेट कर सकते हैं। सोलर रेडिएशन एब्जॉर्प्शन का जो कंसेप्ट है वो हम रेडिएशन एब्जॉर्प्शन लॉ, जिसको हम लैम्बर्ट्स लॉ के नाम से जानते हैं, इससे कैलकुलेट किया जाता है। ये एक ऐसे टाइप का प्लांट दिखाया है जिसके अंदर दो अलग-अलग लेयर दिखाई गई हैं। ओशन डेप्थ पर एक टीबी लेवल पर है, एक अपर लेयर जो टीएस लेवल पर टेम्परेचर पर है। किस तरीके से हीट एक्सचेंजर वहाँ से पानी का फ्लो चल रहा है, विदाउट पंपिंग एक्शन यहाँ पर चल रहा है। ऑब्वियसली टेम्परेचर अगर ज़्यादा होगा वो ऊपर की तरफ आएगा, कम होते ही वो नीचे चला जाएगा। तो यहाँ से इस पानी को ऊपर फेच किया गया बाय नॉर्मल प्रोसेस और बाय पंपिंग एक्शंस। उसको हमने वर्किंग फ्लूइड के केस के अंदर यहाँ पर रखा, सो that इस पानी की वजह से ये वर्किंग फ्लूइड क्या हो जाए, वो गर्म हो जाए, इवेपोरेट हो जाए। इवेपोरेट होने की वजह से ये टरबाइन हमारी स्टार्ट हो जाए। अब दोबारा से इस वर्किंग फ्लूइड को हमने कंडेंस कर लिया और जो पानी यहाँ से कंडेंस के लिए आया उसको हमने अब की बार ठंडा पानी नीचे से ले लिया। मतलब दोनों ही काम, गर्म पानी जब इवेपोरेट करना है तो गर्म पानी हमने ले लिया और जब हमें ठंडा करना है तो हमने ठंडा पानी यहाँ से ऊपर ले लिया। तो ये कुछ इस टाइप का प्रोसेस है। अलग-अलग टाइप के ये प्लांट्स होते हैं, जैसे ओपन साइकिल जिसको क्लॉड साइकिल के नाम से भी जानते हैं, क्लोज जिसको एंडरसन साइकिल के नाम से जानते हैं, और हाइब्रिड साइकिल प्लांट्स भी होते हैं। ओपन साइकिल जिसके अंदर इनपुट तो है मगर कोई फीडबैक नहीं है, वहाँ कंडेंसर करके उस पानी को दोबारा से हम नीचे नहीं ले जा रहे, मतलब यहाँ ओपन साइकिल सिस्टम है, यहाँ पर कोई इंटरमीडिएट वर्किंग फ्लूइड भी नहीं होता है। जिस तरह मैंने आपको यहाँ बताया कि यहाँ पर दो तरीके के फ्लूइड हैं, जैसे यहाँ एक तो वाटर और दूसरा यहाँ रोटेट करने वाला टरबाइन को जनरेट करने वाला एक फ्लूइड। इस ओपन सिस्टम के अंदर सिंपल एक सीधा सीधा फ्लो है। सीधे सीधे फ्लो के अंदर हम ये देख सकते हैं कि यहाँ से हमने वार्म वाटर लिया, उसको इवेपोरेट करने के लिए दूसरा फ्लूइड का इस्तेमाल किया, उसको हमने टर्बो जनरेटर को रोटेट करने के लिए इस्तेमाल किया, फिर कंडेंस किया और छोड़ दिया इसी तरह। तो ये हमारा ब्लॉक डायग्राम हो गया ओपन टाइप का या क्लॉड टाइप का। क्लोज के अंदर आप इस डायग्राम से देख सकते हैं कि दोबारा दोबारा उसको इस्तेमाल किया। सपोज एवेपोरेट करने के लिए हमने पहले डीप ओशन से पानी लिया, उसके बाद हमने टरबाइन को रोटेट कराया दूसरे फ्लूइड से, कंडेंस करने के लिए भी हमने कोल्ड वाटर लेयर से पानी लिया और दोबारा से उसको वहीं पर भेज दिया। तो जो पानी ठंडा हो गया उसको लोअर डिवीजन पर पहुंचा दिया और जो पानी गर्म हो गया उसको हायर डिवीजन पर रखा। तो कुछ इस तरह से ये पूरे वर्किंग चलती रहेगी, जिस डायग्राम से इस चीज़ को आप बेहतर समझ सकते हैं। हाइब्रिड साइकिल के अंदर क्या किया, यहाँ पर हीटिंग के लिए साथ-साथ यहाँ पर हीटिंग एलिमेंट भी इस्तेमाल किया, जिससे क्या होगा, हमारी जो पावर है वो कांस्टेंट फ्लो करेगी, एक कांस्टेंट पावर सप्लाई प्रोवाइड कर सकेगी। सो इस सिस्टम का इस्तेमाल किया गया जिसके अंदर इवेपोरेटेड वाटर के साथ-साथ हमने हीटिंग फिलामेंट भी इस्तेमाल किया है, बाकी सारा प्रोसेस बिल्कुल वैसा ही है। तो इसको कहा हमने हाइब्रिड साइकिल। खत्म करते हैं इस टॉपिक को, एडवांटेजेस जान लेते हैं। Relatively clean, environment friendly, steady power मिलेगा हमें, हमेशा मिलता रहेगा, दिन में रात में किसी भी टाइम, इसका कोई मतलब नहीं है। बाय प्रोडक्ट भी होते हैं, वो काफ़ी यूजफुल होते हैं। Variety of products and services near OTEC power plant available हो जाती हैं, जैसे फिशरीज, मेरीन लाइफ नई नई स्टार्ट हो जाएगी और एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए भी बड़ा काम आता है। लिमिटेशंस की अगर बात करें तो कॉस्ट बहुत ज़्यादा, लो प्रेशर, बहुत बड़े साइज के हमें ब्लेड्स का, टरबाइन का इस्तेमाल करना पड़ सकता है, जिससे कॉस्ट उसकी बढ़ जाती है। वर्किंग फ्लूइड इस केस के अंदर एक्सपेंसिव आता है क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस तो बहुत कम है, तो हमें एक्सपेंसिव फ्लूइड्स का इस्तेमाल करना पड़ सकता है। क्योंकि समुद्र में है तो करोजन का खतरा, मतलब फिर से कॉस्ट। इलेक्ट्रिकल एनर्जी की जो कॉस्ट निकल कर यहाँ से आती है वो काफ़ी हाई रहती है, मगर रिन्यूएबल है, डैमेज कर सकता है इकोसिस्टम को, जैसा मैंने बताया वहाँ की फिश लाइफ को पूरा ख़त्म कर सकता है। फ्लोटिंग प्लांट को बनाना बड़ा ही टिपिकल रहता है, इंटरमीडिएट केमिकल लीकेजेस भी वहाँ पर होती हैं। एप्लीकेशन के केस के अंदर डीसैलिनेटेड वाटर का इस्तेमाल यहाँ पर जो फेच होता है उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं इरिगेशन पर्पस के लिए। केमिकल ट्रीटमेंट प्लांट भी बनाए जाते हैं।
डीप वाटर में से पंप करने के भी काम लाया जाता है। इस पर्टिकुलर एनर्जी को हाइड्रोजन प्रोडक्शन के काम आता है, न्यूट्रिएंट्स को निकालने के लिए काम आता है, और जो न्यूट्रिएंट्स हैं नीचे से ऊपर आते हैं तो ऊपर की लेयर वाले जो मछली हैं, ऑयस्टर्स हैं, उनको फीड करने के लिए भी काम आता है। फिश लाइफ भी बढ़ जाती है कहीं-कहीं जहां पर वो ज़्यादा एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचा रही। तो एक तरीके से एडवांटेजेस भी हो गए, डिसएडवांटेजेस भी हो गए। फ्रेश वाटर भी निकालने के समुद्र से काम आता है, साथ ही साथ एक्वाकल्चर और मैरीकल्चर में भी इस्तेमाल होता है। So this is all OTEC and next दो लेक्चर हमारे बचे हैं, वेव्स एंड टाइड्स।